क्यों? हर वक्त ऐसा ही क्यों होता है? हम लड़कियों को हमेशा ऐसे ही क्यों मरोडा जाता है? चीर वार के नंगा किया जाता है सिर्फ तन को ही नहीं मन को भी नूचा जाता है क्यों? हरे ये लोग ना उम्र देखते ना ही जात ना रंग देखते ना ही आउकात बस देखते हैं इन सब के पीछे चुपा एक औरत का बदन फिर क्यों दोश लड़कियों को ही दिया जाता है? लड़कियों के कपड़ों से उन्हें जच किया जाता है छोटे कपड़े पहने तो उन्हें चरित्रहिन का टैग लगा दिया जाता है क्यों? है जवाब? नहीं है अरे शौट्स पहनी है लड़की ने देखो देखो बेशरम कही की रेब तो होगा ही अरे बैटलेस फ्लाउस शरम नहीं है इनको इनके साथ ऐसा ही होता है रेब तो होगा ही देखो देखो लड़की ब्रास ट्रब दिखा रही है ऐसी ही लड़कियां मर्दों को उकसाती है इनकी साथ ऐसा ही होता है रेप तो होगा है फिर क्यों? हाँ जी हाँ फिर क्यों उस आठ महिने के बच्ची के साथ ऐसा हुआ था? कैसे उस मासुम के शरीर के कप्रों ने उस लड़के को उकसाया था? जवाब नहीं है ना? होगा भी नहीं हम फेमिनिज्म की बात कर रहे थे हम नारी बात की बात कर रहे थे हम वुमनें पामन की बात कर रहे थे पर अब ऐसा लगता है इस सत के साथ जीने का मौका मिल जाए वही काफी है थोड़ा खुल कर सांस लेने का मौका मिल जाए वहीं काफी है डर लगता है बाहर निकलने से भी और डर लगता है घर पे रहने से भी अरे जाए तो जाए कहां जानपरो जैसा सुलूक करे फूलोग इस्जत खोने वाला काम करे वो लोग पर आखिर में इस्जत उस लरकी की लुट गई है यही कहा जाता है हैवानियत दिखाए वो पर हमेशा हम और तो को ही कटखरी में खड़ा कर दिया जाता है जब सोच ही ओची हो तो सुधार की आशा क्या करे जब सोच ही ओची हो तो सुधार की आशा क्या करे जिस समाज में औरत के कपडों से उनके चरित्र का वर्नम किया जाता हो वहाँ औरत की सुरक्षा की आशा क्या करे